मैं Antaryami Kaushik, सहाचार्य, वनस्पति विज्ञान विभाग। हम बीएससी भाग तृतीय के फर्स्ट पेपर पादप पारिस्थितिकी एवं पादप भूगोल की दूसरी यूनिट के बारे में बात कर रहे हैं। इससे पूर्व मैंने अभी आपको प्राथमिक उत्पादन और मेजरमेंट ऑफ प्राइमरी प्रोडक्शन के बारे में बताया। इस लेक्चर में हम Plant Succession यानी कि पादप अनुक्रमण के बारे में बात करेंगे। पादप अनुक्रमण या Plant Succession शब्द का उपयोग सब सबसे पहले हल्ट के द्वारा किया गया अठारह में और क्लीमेंट्स के द्वारा 1907 से 1916 के मध्य इसके सिद्धांत के बारे में बताया गया। Plant Succession, सक्सेशन एक शब्द है, लेटिन वर्ड है और इसका अर्थ होता है coming into the place of another, एक के स्थान पर दूसरे का आना, सक्सेशन दूसरे की जगह ले लेना। मतलब आप ये माने कि कहीं पर अगर कोई पहले पादप समुदाय था और उस स्थान पर अगर दूसरा पादप समुदाय विकसित होने लग जाता है और धीमे धीमे जो पहले वाला पादप समुदाय है या तो वो नष्ट हो जाता है या वह विलोपित हो जाता है, तो इस पूरी प्रक्रिया को साइंटिफिक लैंग्वेज में, वैज्ञानिक भाषा में Plant Succession कहते हैं। हमारे यहाँ कॉमन शब्द एक यूज़ किया जाता है विरासत। किसी के पूर्वजों के द्वारा अपनी अगली पीढ़ी को दिए गए संस्कार या संपदा उसकी विरासत कहलाते हैं। जो विरासत लेने वाला होता है उसको सक्सेसर कहते हैं। सक्सेसर यानी कि जो पीढ़ी अपनी पूर्व की पीढ़ी से प्राप्त करने वाली है उसे सक्सेसर कहा जाता है। तो शब्द सक्सेशन, अनुक्रमण, सक्सेसर से ही जुड़ा हुआ है, इसका अर्थ भी उसी प्रकार से है। किसी एक स्थान पर, किसी एक स्थान विशेष पर किसी कारण से यदि कोई पादप समुदाय नष्ट हो जाता है, कमजोर हो जाता है या विलोपित होने लगता है, तो उसके स्थान पर कालांतर में दूसरा पादप समुदाय अपना विकास करने लगे और विकास करते हुए वह चरम सीमा को प्राप्त हो, यानी कि क्लाइमेक्स तक पहुँच जाए, यानी कि उसकी वृद्धि इतनी अधिक हो जाए कि उससे ज़्यादा वृद्धि संभव न हो, इस प्रक्रिया को Plant Succession कहते हैं। ये तो हुआ इसका मतलब। अगर हम इसे साइंटिफिक लैंग्वेज में, वैज्ञानिक भाषा में समझने की कोशिश करें तो इसकी परिभाषा है, पादप समुदाय में पुरातन काल से चले आ रहे विकास जो संचयी व दिशात्मक प्रक्रिया के फलस्वरूप समुदाय का निर्माण करता है, Plant Succession कहलाता है। एंशिएंट पीरियड से, बहुत पुराने समय से किसी भी पादप समुदाय का विकास यदि वो एक कुमुलेटिव और डायरेक्शनल प्रोसेस के द्वारा हो रहा है और उसके कारण यदि कोई कम्युनिटी का निर्माण हो जाता है, तब उस प्रक्रिया को हम सक्सेशन कहते हैं। सक्सेशन एक प्रक्रिया है जो निरंतर सतत चलती रहती है, कंटिन्यूस प्रोसेस है जो लगातार चलता रहता है और इस लगातार चलने के कारण एक क्लाइमैक्स या चरम सीमा प्राप्त होती है। इस प्रक्रिया में बहुत समय लगता है और ये प्रक्रिया अत्यंत धीमी प्रक्रिया है। धीमे धीमे क्लाइमेटिक फैक्टर्स के कारण, टोपोग्राफिकल फैक्टर्स के कारण, भू आकृतिक कारक के कारण या जला जलवायु कारकों के कारण या जैविक कारकों के कारण ये पादप अपने आप को उस वातावरण के प्रति अनुकूल करते रहते हैं और उस अनुकूलन के प्रति, उस अडप्टेशन के प्रति अपने आप को सेंसिटिव बनाते हैं, संवेदी बनाते हैं और धीमे धीमे उस प्रति क्षेत्र में अपने आप को एस्टेब्लिश कर लेते हैं, संरक्षित कर लेते हैं और धीरे धीरे यह प्रक्रिया क्लाइमैक्स की ओर और चरम सीमा की ओर पहुँचती रहती है। इस प्रक्रिया को हमने नाम दे दिया Plant Succession का। अब इस Plant Succession में क्या लक्षण है, इसके करेक्टर्स कुछ होने चाहिए, उन लक्षणों के बारे में हम बात करते हैं। पहली, सबसे पहले हमने बात की, इस प्रक्रिया में कोई एक पादप समुदाय किसी दूसरे पादप समुदाय का अधिग्रहण कर लेता है, अनुक्रमण कर लेता है, सक्सेशन कर जाता है। यानी कि किसी ऊसर क्षेत्र में, ऐसा क्षेत्र जहाँ कोई प्लांट उत्पन्न नहीं हो रहा हो या नष्ट हो गया हो, जहाँ पर कोई पादप नहीं हो, उस पादप, उस लैंड में, उस क्षेत्र में अगर सुव्यवस्थित समुदाय में परिवर्तन हो रहा है धीमे धीमे उसमें, जैसे पहले मान लीजिए कोई एक बैरन लैंड है, ऊसर क्षेत्र है, वहाँ पहले घास उत्पन्न हुई, घास होने के बाद में उसमें शाक उत्पन्न हुए, फिर उसके बाद में क्षुप उत्पन्न हुए, फिर उसके बाद में वहाँ पर वृक्ष लगने लगे और धीमे धीमे वह पूरी तरह से वृक्षों से आच्छादित हो गया। ये जो प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया को ऑर्डरली आपने परिवर्तन माना, एक सुव्यवस्थित परिवर्तन माना। तो किसी भी सक्सेशन का यह सबसे पहला करेक्टर है कि वहाँ पर जो परिवर्तन हो वो ऑर्डरली चेंज हो। दूसरा, बायोलॉजिकल प्रोसेस, जैविक प्रक्रम जो भौतिक पर्यावरण के द्वारा नियंत्रित होता है। ये जो सक्सेशन है, इस सक्सेशन में हम बात कर रहे हैं Plant Succession की। Plant Succession अर्थात पादप एक जीवित प्राणी है और उस जीवित जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है उसके अंदर जो एस्टेब्लिशमेंट का जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस को उस क्षेत्र का भौतिक पर्यावरण नियंत्रित करता है। किस प्रकार के पादप होंगे, किस प्रकार उनका विकास होगा, किस प्रकार वह चरम सीमा को प्राप्त होंगे, यह सब नियंत्रण उस क्षेत्र के फिजिकल एनवायरनमेंट के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। यह दूसरा इसका करेक्टर है। तीसरा करेक्टर, इस Plant Succession में जैविक विविधता, जाति विविधता, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में वृद्धि होती है। प्लांट समूह जो वहाँ पर विकसित हो रहा है, उस प्लांट पादप समूह में एक ही प्रकार के पादप नहीं होंगे, विभिन्न प्रकार के पादप होंगे और उन पादपों के द्वारा अलग-अलग कम्युनिटीज़ का निर्माण किया जाएगा, वो एक दूसरे पर निर्भर होंगे, इसलिए उस क्षेत्र में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की वृद्धि होगी। चौथा करेक्टर आता है स्थायी व चरम समुदाय का निर्माण होता है। धीरे-धीरे यह कम्युनिटी विकसित होकर के एक स्थायी कम्युनिटी के अंदर चेंज हो जाती है और इस कम्युनिटी को हम क्लाइमैक्स कम्युनिटी भी कहते हैं या चरम समुदाय भी कहते हैं। पांचवा करेक्टर है, इस कम्युनिटी के डेवलप होने के कारण, इस समुदाय के विकसित होने के कारण इस पर निर्भर रहने वाले जीवों का विकास भी उस क्षेत्र में होता है। डेवलपमेंट ऑफ हिटीरोट्रॉप्स, विषम पोषितों की संख्या में वृद्धि। जब यह कम्युनिटी उस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में इसका विकास हो रहा है, अपनी चरम को प्राप्त हो जाती है, क्लाइमैक्स तक पहुँच जाती है, तब इस पर निर्भर रहने वाले अन्य जीव भी उस क्षेत्र में विकसित हो जाते हैं। तो हिटीरोट्रॉप्स भी जो कि इन पर निर्भर रहते हैं, उनका भी विकास होगा। ये इसका छठा करेक्टर है। सातवां character, production of organic material की वृद्धि दर भी बढ़ती है। निश्चित रूप से जब पादप बढ़ेंगे पादप बढ़ेंगे तो वहाँ पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बढ़ेगी, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बढ़ेगी तो वहाँ पर ऑर्गेनिक मटेरियल, कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन होगा, स्थिरीकरण होगा, स्थिरीकरण होने के कारण कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ेगी और कार्बनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ने के कारण उस कम्युनिटी का विकास होगा। तो यह कार्बनिक पदार्थों की वृद्धि होना उस Plant Succession की सफलता का एक कारण है। उसके बाद में आता है हमारे पास में कन्वर्जेंस या अभिसारिता। ये एक ऐसा करेक्टर है जिसमें उस पादप समुदाय के या उस चरम समुदाय के आवास को जलवायु से नियंत्रित होता है, जो कि हमने पहले भी बताया। ये जो करेक्टर है जिसमें कोई भी सक्सेशन, अनुक्रमण किसी भी स्थान पर विकसित हो, वृद्धि करे और चरम समुदाय में परिवर्तित हो, इस पूरी घटना का नियंत्रण उस क्षेत्र की वायुमंडल या जलवायु पर होता है, के द्वारा किया जाता है। ये जो प्रक्रिया है, इस परिघटना को, इस प्रक्रिया को, इस फिनोमिना को हम कन्वर्जेंस या अभिसारिता कहते हैं। अर्थात अभिसारिता एक अभिस ये प्रक्रिया है जिसमें जलवायु के द्वारा इसे नियंत्रित किया जाएगा। तो इस प्रकार से आठ करेक्टर्स हम किसी एक Plant Succession को डिफाइन करने के लिए, परिभाषित करने के लिए दे सकते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास में अनुक्रमण के कारण। अनुक्रमण किस प्रकार से नियंत्रित होता है? मूलतः अनुक्रमण एक जटिल प्रक्रिया है, एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है और एक स्टेप वाइज प्रोसेस है, जिसे हम क्रमबद्ध प्रक्रम भी कहते हैं। और यह इसका नियंत्रण किसी एक कारण से नहीं है, इसके बहुत से कारक होते हैं जो इसको नियंत्रित करते हैं। मुख्यतः इसे हम तीन प्रकारों में विभेदित कर सकते हैं। पहला आता है हमारे पास में क्लाइमेटिक कॉज। किसी भी एक स्थान की जलवायु में यदि परिवर्तन आ जाता है और उन परिवर्तनों के कारण उस स्थान की पादप समुदाय जो है वो नष्ट हो जाता है, और या आप ऐसे उसको इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी एक क्षेत्र में सूखा पड़ गया, अकाल आ गया, या अतिवृष्टि हो गई, या आप कह सकते हैं बाढ़ आ गई, आंधी आ गया, हिमपात हो गया और उसके कारण वहाँ की वनस्पति नष्ट हो गई। धीरे धीरे उस एरिया को उन्होंने, उस प्राकृतिक आपदा ने या उस जलवायु क्लाइमेटिक फैक्टर ने उसको बैरन लैंड में चेंज कर दिया, अनाच्छादित या ऊसर भूमि में परिवर्तित कर दिया।
नष्ट हुई वनस्पति के बाद में दूसरा समुदाय जो उस क्षेत्र में या उस स्थान पर विकसित हो सकता है, वह धीमे धीमे उसका स्थान लेने लगता है और परिवर्तित जलवायु के अनुसार अपने आप को ढालता हुआ वह उस क्षेत्र में क्लाइमैक्स तक पहुँच जाता है। तो जलवायु कारक जो क्लाइमेटिक फैक्टर है वो बहुत बड़ा फैक्टर है। दूसरा आता है हमारे पास में भू आकारकी कारक। भू आकारकी कारक का इसे हम मृदा में परिवर्तन होने का कारण भी मानते हैं। इसको हम दो प्रकार से समझ सकते हैं, मृदा अपरदन और मृदा का जमाव। मान लीजिए बाढ़, अत्यधिक जल, वृष्टि, समुद्र के कारण भूमि की ऊपरी परतें पानी के साथ बह जाती हैं और इस प्रक्रिया को हम मृदा अपरदन कहते हैं। और इस अपरदन के कारण वहाँ पर उपस्थित पादप समुदाय नष्ट हो गया। जो दूसरी मृदा, नीचे से जो मृदा निकल करके आई, उस मृदा पर नया पादप समुदाय विकसित होने लगा, तो इसे हम पादप अनुक्रमण कह देंगे और यह जो कारक है वो मृदा अपरदन कारक हो जाएगा। इसी प्रकार से मृदा का जमाव, सॉइल डेवलपमेंट, बहुत से कारण हैं, जैसे भूस्खलन या ज्वालामुखी का फटना या पहाड़ों से रेत का गिर जाना, इस प्रकार के कारणों से वहाँ पर उपस्थित जो पादप हैं वो नष्ट हो जाते हैं, समुदाय नष्ट हो जाते हैं और धीरे-धीरे वह क्षेत्र पादप विहीन हो जाता है। कुछ समय पश्चात उस पादप विहीन क्षेत्र पर दोबारा नया अनुक्रमण होकर नया पादप समुदाय विकसित होने लगता है। इसको हम सॉइल डिपोजिशन रीजन कह देंगे। तीसरा सबसे बड़ा कारण आता है जिसको हमने नाम दे दिया जैविक कारक। इसमें सबसे बड़ा फैक्टर है मानव। मानव स्वयं के उपयोग के लिए अनेक स्थानों पर सड़कों का निर्माण करता है, भवनों का निर्माण करता है, कारखानों का निर्माण करता है और वनस्पति को नष्ट कर देता है, या बाँध का निर्माण करता है जिससे वन क्षेत्र जलमग्न हो जाते हैं और नष्ट हो जाते हैं, या वनों की कटाई करता है जिसके कारण उसे भूमि पर अन्य उपयोग में उसे लिया जा सके। तो इस प्रकार से धीरे धीरे वह भूमि को अपने उपयोग में ले ले लेने लगता है और वहाँ के वन क्षेत्र को, वहाँ के पादप समुदाय को नष्ट कर देता है। परंतु उस स्थान पर अनेक परजीवी पादप, कवक, जीवाणु, वायरस इत्यादि फैल करके उस क्षेत्र का अनुक्रमण कर लेते हैं। तो इस प्रकार से यह एक अन्य कारण हुआ जिसके द्वारा पादप अनुक्रमण या Plant Succession विकसित होता है। तो इस प्रकार से ये तीन कारण हैं जिसके द्वारा पादप सक्सेशन, Plant Succession, पादप अनुक्रमण होता है। शेष अगले लेक्चर में। धन्यवाद।